हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां लेट से अपडेट के एपिसोड 30 में हम सुपर हीरो से जुड़े अपडेट्स की बात करने वाले हैं, जिसकी शुरुआत हम करेंगे She Hulk के एपिसोड 1 से दिखाए गए इस क्लिप की, जो कि मार्वल ने ऑफिशियली रिलीज किया है, जिसके अंदर हम ग्रैंड मास्टर के जैसा ही एक शिप को देखते हैं जो कि यहाँ पर इन लोगों के ऊपर अटैक करता है, जिसके बाद से ये दोनों नीचे जा गिरते हैं और यहीं पे जो ब्रूस का ब्लड है वो जेनिफर के साथ मिक्स होता है और She Hulk वाली पावर उसको मिल जाती है। बट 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 इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर आप मेरी अपडेट सीरीज को फॉलो करते आ रहे हो तो आपको पता होगा कि ऐसे र्यूमर थे कि हमें इस सीरीज के अंदर skaar यानी कि हल्क का बेटा देखने को मिल सकता है, जो कि आगे जाकर वर्ल्ड वॉर हल्क या वर्ल्ड ब्रेकर हल्क के लिए सेटअप करेगा। और अब तो ऐसा भी सुनने में आ रहा है कि नेक्स्ट ईयर तक हल्क के सारे राइट्स मार्वल को मिल जाएंगे, जिसके बाद से हल्क के सोलो प्रोजेक्ट्स मार्वल डिज्नी के अंदर बना सकता है। अब इसमें कितनी सच्चाई है वो तो हमें नहीं पता, देखते हैं आने वाले समय में सब हमें पता चल ही जाएगा। इसके बाद बात करते हैं gaurdians of galaxy 3 से आ रही इस खबर की, जहां जेम्स गन ने Instagram में पूछे गए कई सारे सवालों का जवाब दिया जो कि gaurdians of galaxy 3 से रिलेटेड थे, जिसमें उनसे एक बंदे ने पूछा था कि क्या Guardians of the Galaxy volume 3 में किसी मेंबर की डेथ होगी, जिसमें जेम्स गन ने हाँ में जवाब दिया है। एंड we all know कि ये कौन होने वाला है, क्योंकि gaurdians of the Galaxy के ट्रायोलॉजी के अंदर जो पहले दो मूवी आई है उनके लोगों में जो यूज किया गया कलर था उसी कलर से रिलेटेड वाले बंदे मरे हैं, तो इससे आप समझ ही गए होंगे कि इस मूवी के अंदर कौन मरने वाला है। अगर आप गेस कर लिए हैं तो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा। साथ ही साथ जेम्स गन ने यह बताया कि gaurdians of the Galaxy का ये ग्रुप हमें आखिरी बार देखने को मिलेगा Guardians of the Galaxy holiday special में, जो कि इस साल दिसंबर के महीने रिलीज हो जाएगा। अगले खबर की बात करें तो वो IronHeart सीरीज से आ रही है, जिसकी timeline Black Panther Wakanda Forever के बाद की है और IronHeart के सेट इमेजेस कुछ सामने आए हैं, जिसमें आप IronHeart के मार्क 2 के फोटोज को देख सकते हैं स्क्रीन में। She Hulk के पहले 4 एपिसोड्स का रन टाइम रिवील कर दिया गया है, जहां पहला एपिसोड 35 मिनट्स का होगा, वहीं सेकंड एपिसोड 28 मिनट का, वहीं थर्ड एपिसोड 32 मिनट्स का एंड फोर्थ एपिसोड 34 मिनट्स का होने वाला है। एपिसोड्स के रन टाइम भले ही आपको कम लग रहा हो, बट She Hulk में भी वांडा विजन के जैसे ही 9 एपिसोड्स होने वाले हैं। सोनी की सबसे धमाकेदार फिल्म जिसके अंदर स्पाइडरमैन के कैरेक्टर्स को यूज किया जा रहा है, यानी कि Madame Web, जिसका प्लॉट बहुत ही धाकड़ होने वाला है, उसके कुछ कास्टिंग के रोल्स को कंफर्म कर दिया गया है, जहां एडम स्कॉट को अंकल बेन पार्कर का रोल दिया गया है और हम उम्मीद करते हैं कि हमेशा की तरह अंकल बेन इस मूवी में ना टपके। वैसे तो इस मूवी में वो काफी यंग है तो उम्मीद है कि वो बच जाएंगे, बट पता नहीं मूवी में हमें क्या देखने को मिलता है। इसके अलावा बात करें बाकी कास्ट मेंबर की तो सिडनी स्वीनी जूलिया कारपेंटर का रोल अदा करेगी, एमा रॉबर्ट्स मेरी पार्कर का रोल अदा कर रहे हैं। वही डकोटा जॉनसन इस मूवी के अंदर Madame Web का रोल अदा करेगी। Dwayne the Rock Johnson DC के अगले 10 साल के प्लान के एडवाइजर में काम करेंगे, जहां वो DC के सभी न्यू प्रोजेक्ट्स में अपनी सजेशंस और डायरेक्शंस देंगे। डिज्नी प्लस Ms. Marvel को मिनी सीरीज घोषित कर दिया गया है, जिसमें ये लगता है कि इसका सीजन टू हमें शायद ही देखने को मिले। जैसा कि आपको पता होगा कि हॉकाई में दिखने वाली माया पर बेस्ड डिज्नी प्लस पर एक सीरीज आ रही है एको नाम से, जिसमें डेयरडेविल एंड किंग पिंग है। तो वहां के सेट से किंग पिंग के फोटोज लीक हुए हैं, जिसको आप स्क्रीन में देख सकते हैं, जिससे साफ जाहिर होता है कि उसको बिल्कुल ही कॉमिक एक्यूरेट लुक देने की कोशिश की जा रही है। Joker 2 की फिल्मिंग इस साल दिसंबर में स्टार्ट हो जाएगी, जहां इस मूवी का बजट 150 मिलियन डॉलर्स होने वाला है, जो कि पिछली मूवी के बजट से लगभग तीन गुना ज्यादा है, जिसमें लेडी गागा को हार्ली क्विन के लिए 10 मिलियन और Joaquin Phoenix and Todd Phillips को 20-20 मिलियन डॉलर्स पे किए जा रहे हैं। बात करें फ्लैश मूवी की, जिसकी जान हलक पे अटकी हुई है क्योंकि एजरा मिलर के कांड रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं, तो वार्नर ब्रॉस वालों ने फ्लैश मूवी के लिए तीन सिनेरियोज को कंसीडर किया है, जिसके अंदर पहला कंडीशन यह है कि एजरा मिलर इंटरव्यू के अंदर अपने सारे कांड का हवाला दे और माफी मांगे। वहीं दूसरा है एजरा मिलर शांति से अपने घर में बैठे रहे और उनको प्रमोशंस में ना बुलाया जाए। वहीं बात करें आखिरी सिनेरियो की, तो उसके अंदर फ्लैश मूवी को कैंसिल करने का सोचा जाएगा, जिसके चांसेस सबसे कम है क्योंकि मूवी को काफी अच्छे और पॉजिटिव रिव्यूज मिले हैं और वहीं ये मूवी 200 मिलियन डॉलर्स में बनी है। प्लस ये मूवी DC के फ्यूचर के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो शायद ही इसको कैंसिल करे। अब बात करें हल्क यानी कि मार्क रफेलो की, जिन्होंने mcu मूवीज को डिफेंड करते हुए कहा है कि अगर आप स्टार वॉर्स की मूवी देखने जाते हो तो आपको लगता है कि आप एक ही मूवी बार बार देख रहे हो, वहीं मार्वल मूवीज में वैरायटी है जहां आपको हर बार कुछ नया देखने को मिलेगा। She Hulk के creator and writer Jessica Gao ने ये रिवील किया है कि हमें Sukovia Accords बहुत जल्द mcu में वापस दिखने वाला है, जो कि हमें last time Captain America Civil War में देखने को मिला था। एस्पोसिटो जी, जिनको आप लोगों ने Breaking Bad and the Boys में देखा होगा, उन्होंने ये रिवील किया है कि वो हाल ही में मार्वल से मिले थे, जहां वो प्रोफेसर एक्स का रोल करना चाहते हैं। अब देखते हैं कि उनको क्या मिलता है। अब बारी आती है Set Photos एंड Posters की, जहां Madame Web के सेट से बहुत सारे फोटो सामने आए हैं जिनको आप स्क्रीन में देख सकते हो। वहीं बात करें She Hulk से डेयरडेविल की, तो उसका भी एक कॉमिक एक्यूरेट लुक में फोटो देखने को मिला है, जिसको आप स्क्रीन में देख सकते हो। Thor Love & Thunder के कुछ कॉन्सेप्ट आर्ट रिलीज किए गए हैं, जिसमें से वेलकरी वाले तो आप आराम से समझ गए होंगे, लेकिन एक कॉन्सेप्ट आर्ट जिसके अंदर कई सारे गॉड्स को दिखाया गया है, उसमें सिटरैक्ट को भी आप स्पॉट ऑन कर सकते हैं, जो कि एक्समैन यूनिवर्स में जगरनॉट को पावर देता है। Thor Love & Thunder से थॉर और जेन फॉस्टर का फ्लैशबैक का ये फोटो सामने आया है, जिसको आप स्क्रीन में देख सकते हैं। वही बात करें Black Adam के कुछ promotional arts, posters and stills की, जिनको आप स्क्रीन में देख रहे हो, जो कि काफी ज्यादा धाकड़ लग रहे हैं।
लोकी के सीजन टू के सेट से बहुत सारे इमेजेस सामने आए हैं, जिन्हें मैं जल्दी जल्दी भगा के आपको दिखा दे रहा हूं। आप चाहो तो उसको पॉज करके देख सकते हो। और कुछ रिपोर्ट्स की माने तो Loki season two season one से भी ज्यादा बवाल होने वाला है, जिसकी वजह से मेरे अंदर एक्साइटमेंट थोड़ा सा और बढ़ गया है। She Hulk के कुछ नए कैरेक्टर पोस्टर सामने आए हैं। वहीं वैरायटी की माने तो क्रेग मर्लांटी पॉसिबल कैंडिडेट हैं DC मूवीज को हैंडल करने के लिए, मतलब कि जो काम केविन फाइगी मार्वल के लिए कर रहे हैं वही काम वो करेंगे। अब बात कर लेते हैं कुछ छोटे मोटे अपडेट्स की। तो Thor Love & Thunder ने डोमेस्टिक बॉक्स ऑफिस में थॉर रैग्नारोक से ज्यादा पैसे कमा लिए हैं। वहीं रिसेंट में कैंसिल हुई बैटगर्ल मूवी के बाद जेम्स गन ने यह स्टेटमेंट दिया है कि उनकी DC के सारे प्रोजेक्ट्स बिल्कुल सेफ है, जिसमें पीसमेकर का सीजन टू भी शामिल है। गैल गैडेट की वंडर वुमन आने वाले DC के काफी प्रोजेक्ट्स में दिखने वाली है। हालांकि वो सारे प्रोजेक्ट्स की जान अभी हलक पे है, मतलब कि वो सारे प्रोजेक्ट्स बीच हवा में लटके हुए हैं। एड्रिस एल्बा जो कि हमें mcu के अंदर हेमडाल के रोल में दिखे हैं और जेम्स गन के सुसाइड स्क्वाड मूवी में ब्लड स्पोर्ट का रोल अदा कर चुके हैं, वो एक नए DC प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं। एको सीरीज में हमें डेयरडेविल का बहुत ही कम रोल देखने को मिलेगा, मतलब कि अगर हमें डेयरडेविल को फिर से एक्शन में देखना है तो 2024 तक वेट करना पड़ेगा। Black Adam की कुछ रिशूट्स चल रहे हैं और रूमर्स की माने तो पोस्ट क्रेडिट सीन में हमें कुछ ऐसा दिखाया जाएगा जो कि आगे जाके डीसीयू से कनेक्ट करेगा या फिर जो भी आने वाले समय में DC का जो लॉन्ग टर्म प्लान है उससे कनेक्ट करेगा। The Sandman अपने रिलीज के बाद से ही नेटफ्लिक्स पर नंबर वन में ट्रेंड कर रहा है। वहीं आज ही के दिन अमेजॉन प्राइम में आपको पीसमेकर का सीजन वन मिल जाएगा, जिसको मैं इस वीडियो को निपटाने के बाद से देखने वाला हूं। अब आप लोगों ने इस वीडियो को यहां तक देख लिया है तो अब आपको मैं कुछ खतरनाक र्यूमर बताने वाला हूं। मैं पहले रिपीट कर दूं कि मैं र्यूमर बताने वाला हूं, तो अगर ये सच हो जाते हैं तो मुझे बाद में ब्लेम मत कीजिएगा कि मैंने आपको स्पॉइलर दे दिया। तो अब बात करें खतरनाक र्यूमर की, तो उसके अकॉर्डिंग एंटमैन थ्री के एंड क्रेडिट सीन के अंदर हमें Kang the conqueror के कई सारे वेरिएंट्स दिखाया जाएगा, मतलब कि Kang के काउंसिल को दिखाया जाएगा। और इसके सही होने के चांसेस मुझे लगता है कि काफी ज्यादा है, क्योंकि एवेंजर्स फाइव का नाम ही Kang डायनेस्टी है, जिसके अंदर हमें Kang के बीच में भिड़त तो जरूरी देखने को मिलेगी। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है तो प्लीज चेक किए अपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो उसे दबा दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है जो कि है लोगों की मदद करें, अपना ख्याल रखें एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड करंट लगाकर आगे बढ़ते जाएं। Thank you for watching this.